पहली बार जब मैं अमेठी आई तो शायर में दस आई थी थी मुझे याद है चुपचाप से उनके पीछे बैठती थी वो जीब चलाते थे हम लोग गाहुल और मैं पीछे बैठके एक दूसरे के नुख जोकियों उकर करके देखते थे कि पिताजी क्या कर रहे हैं किस तरहे से लोगों से मिल रहे हैं प्याज से मिल रहे हैं लोग उनको कैसे मिल रहे हैं तो जब जो पहली सीख मुझे मिली कि एक नेता और जनता के बीच में कैसा रिष्टा होना चाहिए तो उस उमर में अपने पिताजी से मिली आप सब जानते हैं मेरे पिताजी एक और नेक इंसान थे दिल बहुत साफ था, इमानदाग थे और बहुत हिम्मत वाले थे जैसे जैसे मैं बड़ी हुई कभी-कभी उनके चुनाव के प्रचार के लिए यहां आजाती थी पहली बार जब मैं 20-25 दिनों के लिए यहां आई तो अपनी माताजी के साथ उनके प्रचार में आई और यहां तातारफुर का जो गेस्ट हाउस का वहां पे हम लोग रहते थे उस समय कुछ साथा साथर नहीं थे प्रचार भी अलग तरे से होता था गाओं गाओं जाते थे मैं माताजी के पीछे पीछे जाती हुई पिताजी जुनाव जीते प्रधान मंत्री उस समय थे अमेठी के लिए जितने काम कर पा है उन्होंने किये यहां फे बड़े बड़े उव्योग खोले संके बनाई उस समय इंडिया मार्क वान होता था हर जगे इंडिया मार्क वान लगवाया